नमस्कार जहिंद बंदे मात्रम दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे सबसे बड़े सरकारी न्यूज चैनल में जी हाँ दोस्तों आज बक्त हो चला है आज दिन बर की सभी बड़ी खबरों को जानने का आज की इस वीडियो में बात करेंगे आज हमें 20 सबसे बड़ी खबरों के बारे में आपको बता दें कि अभी अभी भारत सरकार से बहुत बड़ी खबरे निकल के आई हैं जानेंगे आज की इस वीडियो में सबी बड़ी खबरों के बारे में बिस्तार से लेकिन आप से कहना है कि अगर आप चाहते हैं कि हर ब्रेकिन विज़ आपको सबसे पहले मिले तो हमारी यूटूब चैनल को सबस्क्राइब कर ले जिससे की आने वाली हर्ता आजाखा और आपको सबसे पहले मिल पाए यहां दोस्तों आपको बता दें की वीडियो को पूरी चरूद देखीगा जिससे आपसे कोई भी काम की खबर मिचना हो तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज की सबसे पहली और सबसे बड़ी खबर की और आपको बता दें की आपका भी है जन्दन खाता तो फटा फट कर ले ये काम नहीं तो होगा डेंड लाख रुपे का नुकसान जी हाँ आपको बता दें की केंद सरकार की और से देश की जन्ता को जन्दन खाते की सुबदा दी जाती है अगर आप भी ये खाता खुलवाते हैं तो आपको कई तरह की सुबदा दी जाती है लेकिन अगर आप insurance का फाइदा लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने खाते को आधार से लिंक करना जरूरी है अगर आपने खाते को लिंक नहीं कराया है तो आपका 1.5 लाग रुपए का नुक्सान हो सबता है बता दें कि इस खाते में ग्राकों को रुपए डेविट कार दिया जाता है जिसमें 1.5 लाग रुपए का दुरुगर्णा भी मा मिलता है लेकिन अगर आप अपने खाते को आधार से लिंक नहीं कराएंगे तो आपको एफ बेनिफिट नहीं मिलेगा यानि सीदे सीदे आपका एक लाग रुपए का नुकसान हो जाएगा दोस्तों बढ़ते हैं इसी के साथ अगली बड़ी ख़बर की और आपको बता दें कि सोना चांदी बाइदा कीमत में फिर आई गिरावट उचतर इस तर से 10,000 रुपए सस्ता हुआ सोना आपको बता दें कि आज भारती बाजारों में सोने और चांदी की बाइदा कीमत में गिरावट दज की गई एमसी एक्स पर सोना वाइदा 0.03 फीसद गिर कर 46,580 रुपए पिती 10 ग्राम पर रहा जबकि चांदी वाइदा 0.15 फीसद गिर कर 66,884 रुपए पिती ग्लोग राम पर रही पिछले सत्त में सोना 0.05 फीसद लड़का था लेकिन पूरे सब्ता में इसमें तेजी आई है बारत में सोनों की कीमतों में इस महने की सुरुआत में 44,000 रुपए के इस्तर को छूलिया था बैसिक दरों के उच्छाल डालर के मुकाबले रुपए में आई ग्राबट और COVID-19 के मामलों में बड़ी चिंतावसी निचले इस्तर पर सोने को समर्थन मिला सोने ने पिछले साल अगस्त में 56,200 की रिकार्ड उचाई हासिल की थी इस्तर से सोना 10,000 रुपए सस्ता हुआ है पिछले सब्ता सोना 2 फीस्त से ज़्यादा तूटा 30 अगस्त 2013 के बाद से ए सबसे बड़ी साब्ता ही ग्रावट है इसी के साथ बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की और आपको बता दें कि दिल्ली में कोरोना से बिकरते हालात के बीच मुख मंत्री केजरी बाल ने लागडाउन की चयताब नी दी आपको बता दें कि पिछले साल COVID-19 महमारी के फैलने के बाद पहली बार दिल्ली में एक दिन में 10,000 से ज़्यादा मामले सामने आए हैं मुख मंत्री अरबिंद केजरी बाल ने चयताब नी दी है कि अगर हास्पीटलों में COVID-19 बेड कम पड़ने लगे तो उन्हें लागडाउन लगाने के लिए मजबूर होना पर सकता है रवीवार को केजरी बाल ने कहा कि माई लागडाउन के पच्च में नहीं हूँ मुझे लगता है कि कोरोना का उपाई लागडाउन नहीं है लेकिन अगर मरीजियों के चलते हास्पीटल इस्टक्चर बटने लगेगा तो किसी भी सरकार को ऐसा करने के लिए मजबूर होना पर सकता है उन्होंने नागरिकों से अपिल की कि अगर नागरिक सहोग करेंगे तो हास्पीटल बेवस्तान इंतरन में रहेंगी और हम दिल्ली में लागडाउन नहीं लगाएंगे कि जी बाल आज राधानी में कोरोना के हालात को लेकर आदकारियों के साथ एक बैठक भी कर रहे हैं आपको बतातें कि करनाटा के मुक्मंतरी बी ऐस यदूरप्पा ने सुमबार को कहा कि अगर जरूरी हुआ तो सरकार को लागडाउन लगाना पर सकता है उन्होंने का कि लोगों को अपनी भलाई के बारे में सोचना चाहिए अगर बेल लापरवाई करेंगे तो हमें सकत उपाय करने पर सकते हैं अगर जरूरी हुआ तो हम लागडाउन भी लगा सकते हैं इस् distintos हैं जान लेते हैं आज के पेटाओर अर्डीजल की नई कीमते जारी आपको बतादें कि सरकारी तैल कमपणियों ने लगातार बार में दिन आज पेटाओर और डीजल की कीमतों में कोई बदलायो नहीं किया है। आज भी पेटॉल और डीजल के दाम इस्तिर रहे, इससे पहले 30 मार्च को पेटॉल और डीजल की कीमत में बदला हुआ था, उस दिन पेटॉल 22 पैसे और डीजल 23 पैसे सचता हुआ था, इससे पहले 24 और 25 मार्च को पेटॉल डीजल सचता हुआ था, इन तीन दिनों में प्रोल का दाम 90.6 रुपए प्रती लीटर और डीजल का दाम 80.87 रुपए प्रती लीटर है दोस्तों इसी के साथ जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर के बारे में आपको बदा दें की स्टेशनों में बड़ी यात्रियों की भीड तो सुरू हो गई मुंबाई से यू भागलपूर आउदानापूर के बीच अतरिक्त इस्पेसल ट्रेनों का परचालन शुरू कर दिया है साथ ही पच्चमी रेलवे ने समल इस्पेसल ट्रेने चलाने का एलन किया है रेलवे के मुताबिक पुने से बिहार के भागलपूर आउदानापूर के लिए ट्रेनों का संचालन शुरू हो चुका है इन स्पेशल ट्रेनों का परचालन आज यानि सोंबार से शुरू कराया गया इन्हें ट्रेनों में टिकट बुकिंग के बाद ही यातरी सपर कर सकते हैं दोस्तों अगर आप नोकरी करना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ी कब निकल के आई है आपको बतादें कि फिलिप कार्ड ने मिलाया अदानी ग्रूप के साथ हाथ 2500 लोगों को मिलेगी जल्द नोकरी जी हाँ आपको बतादें कि अमेरिका की सबसे बड़ी रिटेल कंपनी वर्लमार्ट की एकाई फिलिप कार्ड ने सोंबार को घोसना की है कि उसने आदानी ग्रूप के साथ एक बारी जी भागी दारी की है इस भागी दारी का उद्देश फिलिप कार्ड की लोजिस्टिक और डेटा केंद छमताओं को मुझबूत करना है दोनों कमपनियों के बीच इस साजेदारी में लगबग 2500 लोगों को पितेश रोजगार मिल सकता है बढ़ते हैं दोस्तों इसी के साथ नेश्ट अपडेट की और आपको बतातें कि जम्बू कसमीड में दर्दनाग हाथसा पांच की मौत और चार घायल आपको बतातें कि डोनडा जिले में दोपर करीब एक बचकर 45 मिनिट पर बड़ा हाथसा हो गया जिसमें पलक जपकते ही पांच यतरी काल के गाल में समा गए चीख पुकार के बीच दर्दनाग मंजर देख लोग सेहर उठे गायल यतरियों को अस्पिताल में बटी कराया गया और युद इस्तर पर बचाओ कारी चल रहा है आपको वदादें की जंबू सबाग में डोंडा के राष्टियों मारक पर दर्दनाग सड़का ऐसा हुआ इस हाथसे में पांच लोगों की मौत हो गई जबकि चार लोग गंबी रुख से गायल हुए हैं जिने अस्पिताल में बटी कराया गया जोस्तों जान लेते हैं इसी के साथ आज के मौसम के बारे में आपको वदादें की मद्धि प्रदेश 36 गर बंगाल समित इने राजियों में हो सकती है तेजबारिस जाने दिली बिहार यूपी का हाल आपको बताने की देश बर में लोग गर्मी से बेहाल हैं मर्दि प्रदेश और उत्तर भारत के कई हिस्सों में लू अपना प्रकॉप दिखाने लगी है इस बीच भारत मौसम बिग्यान ने मर्दि प्रदेश 36 गर पच्चमी बंगाल और उरिसा समयत कई राजियों में तेजबारिस का अलर्ट जारी किया है इस दोरान हवाओं की रफ्तार 30-40 किलोमीटर पिती घंटा रहेगी IMD के मताबिक पच्चमी हिमाली शत्र में पच्चमी बिचोब उत्पन हो रहा है एह पच्चमी बिचोब 14-17 अप्रेल के बीच रहेगा मौसम बिवाग के मताबिक आगामी 4-5 दिन मद्पिदेश, महराष्ट, तेलंगाना, 36 गंड, पच्चमी बंगाल और उडिसा के अधिकान्थ हिस्सों में आंधी तूपान के साथ तेज बारिस होने की सबामना है इस दोरान हवाओं की रफ्तार 30-40 किलिमीटर पिती घंता रहेगी, जार कंड में भी अगले दो दिन में बारिस होने की संबामना है इसके साथ ही दच्च्चिन में इस्तित तमिलनाडू केल, महें और करनाटक के तटिये च्चत्रों में बारिस की संबामना है बहीं पच्च्च्मी राजिस्तान के कई इलाकों में 14-15 अपरेल को धूल भरी आंदी और बारिस की संबामना जताई जा रही है तो दोस्तों ये थी आज की मुख्री ब्रेकिन और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, सेर करें और हमारी यूटूब चैनल को सबस्काइब करें जिसे की आने बाली हर ताजा खाबर आपको सबसे पहले मिल पाए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए जै हिंद